ओमो नमाय स्वय दोस्तों ब्रिशब राजसी बले जात्कों का इस चैनल पे स्वागत है इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं ब्रिशब राजसी बले जात्कों के लिए साल 2024 में जनबरी का महीना किस प्रकार जाने वला है यानि जनबरी का महीना क्या कुछ खास ब्रिशब राजसी बले जात्कों के जीवन में लेकर आया हुआ है इस विडियो में हम आपको सटीक जानकारी देने वले है इस पूरे महिने की सम्यावधि में आपके कुंडली यानि आपके रासी के उपर ग्रहों की जो अवस्था रहेगी उसके आधार पर आपको किन किन मामलों में सुब प्रभाव मिल सकता है और कहां पर जन्वरी के महिने में आपको विसेश सावधानी बना कर चलने की आवसकता रहने वली है ये जानकारी हम ब्रिसव रासी वले जातकों को प्रदान करने वली है तो ये रासिफल ब्रिसव रासी वले जातकों के लिए ही बने गया है और आपकी चंद राशी के उपर प्रभावी और आधारित है तो आप इससे इसी आधार पर दिखें इस राशी फल के माध्यम से हम आपके जीवन से जुड़े हुए हर पहलू के बारे में आपको सटीक जानकारी प्रदान करने वले हैं सबसे पहले तो हम आपको जानकारी देंगे कि ब्रिसवरासी वले जातकों के जीवन में वर्तमान में कैसे इस्थती बनी हुई है और पिछले दो-तीन महिनों में आपको जीवन में कैसे इस्थतियां बनी रही है उसके पश्चात आपको जानकारी देंगे कि जन्वरी में किन किन ग्रहों का परिवर्तन हो रहा है और फिर आपको करियर और व्यापारिक जीवन, आर्थिक जीवन, पारिवारिक जीवन, प्रेम संबंद, स्वास्थ, एजुकेशन लाइफ और अरंते में हम आपको कुछ विसेश और धार्मे कुपाईयों के बारे में भी जानकारी देने बले हैं ब्रिशव राशी बले जातकों आपके राशी के स्वामे सुक्र माने जाते हैं और आपकी जो राशी है पृतिवी तत्व से प्रभावित राशी माने जाती है बिशवरासी वेले जातकों के सव्हाओं में चनचलता और भावुक व्योः होता है सुन्दरता को आप लोग अधिक महत्तु देते हैं और भौतिक सुखों की ओर आपका काफी रुजान जिवन में होता है बृषवराजी वेले जातकों के अंदर बहुमुक्षी प्रतिभा के धनी ये लोग होते हैं यानि एक साथ कई विधाओं की जानकरी रखने बले बृषवराजी वेले जातक होते हैं समाज में एक अलग ही एक रुतबा बना कर चलने में सफल रहते हैं मान सम्मान के परति, इनका काफी गहरा रुजान होता है, इनके मान सम्मान को कोई छेंट छांड करे, यह इनको बिल्कुल भी पसंद नहीं होता है आत्म सम्मान और स्वाविमान के साथ, जिवन में जान को अरजित करने का प्रयास हमेशा करते रहते हैं अपनी योगिता और अपने पूर्शार्थ के बलपर जिवन में बड़े मुकाम को आसानी से अरजित करने में सफल रहते हैं लेकिन पिछले समयावधि में आपके कुंडली में आपके रासी में द्वादस भाव पर चांडाल योग की उपस्तिती 30 अक्टूबर तक बनी रही उसके पश्चात आपके द्वादस भाव पर ब्रहस्पती वक्री अवस्था में प्रभावी अवस्था में गोचर कर रहे थे तो ब्रिसवरासी वले जातकों के जिवन में कई प्रकार की उलजन और नाकरात्मक्ता जिवन में बनी रही सबसे पहले तो ब्रिसवरासी वाले जातकों को पारिवारिक जीवन को लेकर काफी भाग दोड करना पड़ा परिवार को लेकर समस्याएं जीवन में बनी रही कर्म छेत्र के मामले में हतासा निरासा का सामना करना पड़ा ब्रिसब रासी वेले जातकों के मन में उत्सा की कमी बनी हुई किसी भी कारे वेबसाइक को यदि आप कर रहे थे तो उसमें कुछ समय के लिए आपका मनोबल और आपका उत्सा बना रहा उसके पर शाथ आपका मनोबल और आपका उत्सा समाप्त होता रहा ब्रिसव राशी वेले जात्कों को सारे रिक मामलों में भी समस्याओं का सामना करना पड़ा वहीं बहुत सारे जात्कों के जिवन में कर्ज पूर्वक स्थिती का सामना करना पड़ा इसके लिए वीडियो के लाश्ट में कुछ विसेश और धार में कुपाईयों के जानकारी देंगे अब आईए हम आपको बताते हैं कि आपके लिए जन्वरी किन किन मोर्जे पर अच्छा परिणाम आपको दे सकता है बुद्ध के साथ जन्वरी को बुद्ध का परिवरतन हो जाएगा बुद्ध देव आपके अश्टमभाव और धनुरासी में चले जाएंगे और 18 जन्वरी को आपके रासी के स्वामी सुक्र का भी परिवर्तन हो जाएगा ये भी आपके अश्टम भाव पर चले जाएगे तो 18 जन्वरी से लेकर 31 जन्वरी यानि जन्वरी के अंतिन तक पूना हैकवाल लक्षमी नाराण योग बनने वला है इस महिने के सुर्वात में सुर्य देव आपके अश्टम भाव पर रहेंगे मंगल के साथ प्रभावी रहेंगे पराक्रम योग बनाने वले हैं सनी देव आपके दसम भाव पर मोल त्रिकोंडस तो होकर गोचर करेंगे इसकी बज़े से सनी के दसं भाओ पर होने की बज़े से सस नाम का राजयोग आपके कुंडली में बना हुआ है कुंडली के बार्वे घर में ब्रिहस्पती पूरे महीने भर गोचर करेंगे कुंडली के एक जारवे भर यानि लाव भाव पर राहुदेव वहीं पंचम भाव और संतान भाव पर पूरे महिने केतु की उपस्तती बनी रहने वली है अब आई हम आपको बताते हैं कि जन्बरी का महिना किन किन मोर्चे पर आपको अच्छा परिणाम और स्रेष्ट सफलता की संभावना दे रहा है सबसे पहले तो आपको जानकारी दे रहे हैं करियर और व्यापारिक जीवन के द्रिष्टी कोण से ब्रिसव रासी वले जात्कों के लिए जन्बरी किन किन मामलों में अच्छा है साल की सुरुआत में दस जन्बरी तक आपके कुंडली के सब्तम भाव पर सुब ग्रहों के प्रभाव से क्रियेटिव छेत्रों में आपको सफलता मिलने वली है यदि आप संगीत, साहित, थेटर, सिनेमा, मिडिया, लाइन या किसी प्रकार का व्यापर कर रहे हैं उसके लिए जन्बरी की सुरुआत आपके लिए बहुत ही वेतर होने वली है इस पूरे महिने की समयाविदि में कर्म भाव पर सनी देव की मौजूद्गी बनी हुई है इसकी वज़े से ब्यापारिक इस्थितियों में उठाया गया कदम आपको ना केबल साकरात्मकता देगा बलकी जिवन में सफलता भी प्रदान करने वले है इंजिनिरिंग भूमी भवन के यदि आप प्रोपर्टी डिलर है समुद्र में यानि नेवी में यदि आप काम करते हैं साइन्टिस्ट है राजनेतिक जिवन में यदि आपका जुडाव है तो ये समय आपके जिवन में उपलब्धी ज़्यादा प्रदान करने वले है जन्वरी के महिने में आपके अश्टम भाव पर कई ग्रहों का प्रभाव महिने के मध्य के पष्चाद बनने वले है तो यहाँ पर चुकि मंगल भी आपके अश्टम भाव पर रहेंगे तो महिने के मध्य तक वर्क प्लेस पर में सरासी वले जातकों को अपने वाड़ी के द्वारा कडवे सब्दों का प्रियोग जरूर नहीं करना है तो यह समय आपके लिए ज़्यादा भेतर रहने वाला है धन के द्रिष्टि कौन से जानकरी दिगा जाए कुंडली के बार में घर में ब्रिहस्पती पूरे महीने भर मौजुद है और देव गुरु ब्रिहस्पती आपके लाब भाव के स्वामी मने जाते हैं लेकिन दर्सकों ये जो महीना है इसमें आपके रासे के स्वामी और बुध के द्वारा लक्ष्मियानाड योग का निर्माड आपके सप्तम भाव पर बना हुआ है ये इस्थिती ब्रिशव रासी वले जात्कों के जिबन में डेली वेजज़ की इंकम का वृध्धी करने वली है यानि दैनिकाय के साधनों में आपको वृध्धी दिखाई देने वली है पिछले समय में यदि आप आर्थिक तोर पर काफी ज़्यादा परिशान थे तो उससे निकटने के अवसर आपको मिलेंगे उससे निकल जाएंगे आसानी से वर्तमान समय में व्यापारिक स्थतियों में आपको परियाप्त धनार्जन के संभावना पूरे महीने भर मिलने वली है ब्रिशव रासी वले जातकों कुंडली का चतुर्त भाव काफी प्रभावी बना हुआ है ऐसे में यदि आप कोई भूमी भवन वाहन खरिदना चाते हैं उसके लिए भी ये समय आपके जिवन में काफी बहतर रहने वला है चोदर जन्वरी के पश्याद सूरदेव आपके सुक भाव के स्वामी होकर भाग भाव पर जाएंगे भूमी भवन के अवसर आपको प्रदान करेंगे नई सफलता देंगे नई प्रोपर्टिज खरिदने के अवसर आपको आसानी से मिलने वला है परिवारिक स्थतियों को लेकर जानकारी दिया जाए बृषवरासी वले जातकों पारिवारिक मामलों के लिए ये समय आपको मिला जुला प्रभाव देने वले है कुंडली के दूसरे घर के जो स्वामी बनते हैं वो आपके लिए बुध माने जाते हैं और बुद्ध देव साथ जन्वरी के पश्चात आपके अश्टम भाव पर रहेंगे और अपने प्रवल सत्रू मंगल के साथ प्रभावी होने वले हैं यूती बनाने वले हैं ऐसे में ब्रिशवराशी वेले जात्कों को जन्वरी में 7 जन्वरी के प्रिशाथ पारिवारिक मामलों में आपको छोटी मोटी दिग्गते जरूर होने वली है हलाकि पारिवारिक जिवन में बड़े सदस्यों का आपको आसानी से सहयोग मिलेगा पिछले समयावधे में यदि आप प्रयाश कर रहे हैं तो समझदारी पूर्वक आसानी से संबंधों में एकागरता भी आप बना पाएंगे लेकिन बुद्ध और मंगल की उपस्तती आपके वाड़े में कड़वाहट दे सकती है तो पारिवारिक मामलों में आपको ज़ादा उलजने से बचना होगा छोटी मोटी बातों को लेकर व्यर्थ का तकरार या व्यर्थ की नाकरात्मताओं को निरुमित करने से यदि आप बचते हैं तो पूरा महिना आपके लिए ज़ादा बेहतर रहने वाला है प्रेम और वैवाहिक जीवन के दृष्टी कोंड से यदि आपको जानकरी दिया जाए दर्सकों प्रेम संबंद के लिए समय बहुत ही शांदार और बेहतर रहने वेला है अठारे जन्बरी तक सुक्र का आपके रासी के प्रतम भाव पर अच्छा प्रभाव रहेगा इसकी वज़ेश से जो जातक प्रेम जीवन में जोड़कर चल रहे हैं अठारे जन्बरी तक आपके लिए स्थिती ज़्यादा बहतर दिखाई दे रही है प्रेम संबंद में उठाया गया कदम आपके जीवन में सुबता प्रदान करेगा भावनात्मक रूप से आपको काफी जुड़ाव देखने के लिए मिल सकता है वहें वाइबाहिक जीवन को लेकर यदि आपको जनकरी दिया जाए देखे वाइबाहिक भाव के जी स्वामी बिंते हैं मंगल माने जाते हैं और आपके अश्टम भाव पर सुर्य के साथ प्रभावी अवस्था में गचर करने वले है उसादी सुधा जातकों को जन्मरी के महिने में रिष्टों को बेहतर बना कर चलने की आप सकता भी रहने वली है पूरे महिने भर आपके वैबाहिक भाव के स्वामी का अश्टम भाव पर होना जीवन साथी के सेहत को लेकर उतार चड़ाओ दे सकता है चोटी मोटी समस्याएं दे सकता है और इस्तों के मामले में चोटे मोटे वैचारिक मत्वेद भी आपको हो सकते है यहाँ पर ब्रिसवरासी वले जातकों को विसेश सावधानी जरूर रखनी होगी साथी सुधा जातकों के जिवन में इस समयावधी में ताल मेल बैठा कर चलने की आवसिक्ता ज़ादा रहने वली है सिख्छा को लेकर जानकरी दिया जाए विसरब्रासी के विद्यार्थी जिवन में जुड़े हुए जात्कों के मन में उत्साह के ब्रिद्धी होने वली है वर्तमान समय में आपका जो पंचम भाव है काफी प्रभावी बना हुआ है खास तोर से ऐसे जातक जो वर्तमान समय में रिसर्च के छित्रों में जोड़कर अध्यन कर रहे हैं पिएश्डी बगरा कर रहे हैं पंच में इसका आश्टम भाव पर जाना आपकी जिवन में गूड विद्याओं की सीखने के लिए रहसी में चीजों के लिए काफी अच्छा रहने वाला है दर्शन, सास्त, रहनुसंदान, रिसर्च के फिल्ड में जोजातक जूड़कर अध्यन कर रहे हैं उनके लिए समय बहुत ही अच्छा और बेहतर रहने वाला है शेहत को लेकर जानकरी दिए जाए ब्रिशवरासी बहले जातकों जन्वरी का महिना सेहत के मामले में बेहतर आपके लिए कहा जा सकता है साल के सुरुवात में सुकर देव आपके सब्तम भाव पर प्रभावी रहेंगे और अच्छे ग्रहों के साथ यूती बना रहे है और देव गुरु ब्रिहस्पती आपके द्वादस भाव पर प्रभावी रहने वेले हैं तो ब्रिशवरासी बहले जातकों को खान पान को लेकर जरूर अलट होड़ कर चलना चाहिए सेहत के मामले में गंभीर समस्याइं आपको दिखाई नहीं देने वेली है ब्रिशवरासी वेले जातकों को इस सम्याविधि में बेहतर इस्थिती निर्मित करने के लिए देंचरिया विवस्थित बना कर जरूर चलना होगा आपके रासी के स्वामी अठारे जन्वरी के परिशाद आपके अश्टम भाव पर जाने वले है तो आठारे जन्वरी के परिशाद यदि आप कोई वाहन चलाते हैं ट्रैफिक नियमों का पालन जरूर करें तेज रप्तार में वाहन ना चलाएं कोई खेल जैसे एक्टिविटीज में यदि आप जूटकर चल लहे हैं पर भी आपको विशेश सावधानी रखनी होगी तो ज्यादा समस्याइं आपको नहीं मिलेंगी और ब्रिसवरासी के लिए पूरा महीना काफी अच्छा और काफी बहतर रहने वाला है यदि आपके लिए धार में कुपाई की जानकारी दिया जाए ब्रिसवरासी वाले जातकों को इस समयावधि में कुछ विशेश सावधानी जरूर बना कर चलनी होगी सबसे पहला साकरात्मक विचारधारा अपने मन में लेकर आप जीवन में जरूर चले देखे यदि आप किसी साकरात्मक सोच वाले विक्ति के सामने कोई अबसर अगर आप प्रदान करते हैं देते हैं तो साकरात्मक विचारधारा विक्ति वाला विक्ति आसानी से अबसर को पकड़ सकता है वहीं अगर नेगेटिव सोच यानि नाकरात्मक विचारधारा के व्यक्तित्व के सामने अगर आप किसी अवसर को भी देंगे तो उस अवसर में वो कठिनाईयां बहुत जल्दी ढोणने में सफल हो जाता है तो ब्रिसव रासी वाले जात्कों को नाकरात्मक मित्र मंडली या नाकरात्मक व्यक्तित्व के लोगों के साथ रहने से जीवन में बचना चाहिए तो समय आपके लिए ज़्यादा बहतर रहने वाले है दूसरा इस समयावधि में आपकी रासी में रासी के जो स्वामी है वो अश्टम भाव पर प्रभावी रहेंगे 18 जन्मरी के पश्यात, सूरे देव और मंगल देव की उपस्थिती भी आपकी अश्टम भाव पर रहने वली है भावना के वसी भूत होकर किसी भी व्यक्ति को कड़वा सब्द बोलने से आपको जरूर बचना होगा तो भी समय आपकी जिवन में काफी अच्छा और काफी वेहतर रहने वला है धार्मी कुपाई की जनकारी दिया जाए सबसे पहले ब्रिसवरासी वाले जातकों को सूर्योदय के पहले रोजाना उठ जाना चाहिए सूर्योदय के पहले आप बिस्तर छोण दे सूर्य देव को यदि आप प्रणाम करते हैं सूर्य को यदि आप जल अर्द देते हैं तो इस्थति आपकी जिवन में काफी बहतर रहने वली है सूरे देव आपके अश्टम भाव पर महीने के मद्ध तक रहेंगे तो रोजाना आपको जरूर उठना चाहिए दूसरा ब्रिसव रासी वेले जातकों को बहतर इस्थति निर्मित करने के लिए सिवलिंग पर जला विश्चे करना महामर्तुंजय नामक मंत्र का जब करना वेतर रहने वला है बेजुबान जानबरों के प्रती यदि आप दया का भाव रखते हैं यथा उचित दानेचारे का यदि आप प्रबंद करते हैं तो भी इस्थति आपके जिवन में काफी अच्छी रहने वली है मचलियों को आटे से बनी हुई गोलियां आप पानी में प्रभाहित करके डाल सकते हैं चारा डाल सकते हैं गौशाले में जाकर गायों के लिए यदि आप हरे-चारे का प्रबंद करते हैं तो भी इस्थति आपके जिवन में बहुत ही सांदार और बेहतर रहने वली है ओमेध ये जानकारी ब्रिसव राजसी बेले जात्कों को बेहतर लगी यदि आपके जिवन में किसी प्रकार की समस्या हो तो आप हमें जरूर बताएं प्रति उत्तर या अन्य विडियोज के माध्यम से हम उसका समधान करेंगे ओम नमा श्वे